अब दोस्तों, पति को बिल्कुल भी नहीं घबराना है। अगर पत्नी के द्वारा मेंटेनेंस का केस कर दिया जाता है और कोर्ट के द्वारा अगर पति की कुछ भी नहीं सुनी जाती है, पति के ऊपर मेंटेनेंस लगा दिया जाता है तो मेंटेनेंस ऑर्डर होने के बाद में भी पति को पत्नी को मेंटेनेंस नहीं देना पड़ेगा। इसके लिए पति को ये प्रोसीजर करना होगा। हाई कोर्ट ने यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण तरीका बताया है मेंटेनेंस से बचने का। तो ये पूरी जानकारी इस महत्वपूर्ण फैसले के अनुसार मैं इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपके फायदे का है, इसलिए आपको करना क्या है, वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखना है, तभी पूरी जानकारी समझ में आएगी। और ये आपका अपना चैनल है, इसको अगर आप अब तक सब्सक्राइब नहीं करें हैं तो पहले आप इसको सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो वेलकम दोस्तों, मैं हूं आपका अपना Advocate Jitendra. दोस्तों, ये आपने बहुत से मामलों के अंदर देखा है कि नीचे कोर्ट के द्वारा पति की कुछ भी नहीं सुनी जाती है। ज़्यादातर कोर्ट के द्वारा पति के ऊपर मेंटेनेंस लगा दिया ही जाता है, चाहे यहाँ पे पति की कुछ भी गलती नहीं रही हो, पत्नी चाहे गलत हो, वो अगर मेंटेनेंस लायक नहीं है तब भी यहाँ पे उसको नीचे कोर्ट के ऑर्डर के अनुसार मेंटेनेंस मिल जाता है। पति के लिए बहुत बड़ा अन्याय होता है। तो पति अगर ऐसा ऑर्डर हो जाता है बिना वजह, अगर पति के ऊपर मेंटेनेंस का ऑर्डर हो रहा है, पत्नी मेंटेनेंस लायक है ही नहीं, तो यहाँ पे पति को उस पत्नी को मेंटेनेंस नहीं देना पड़ेगा। ऑर्डर होने के बावजूद भी पति के पास में ऐसा रास्ता है, ऐसा प्रोसीजर है जो यहाँ पे हाईकोर्ट ने बताया है, इसके माध्यम से पति पूरी तरह से पत्नी को मेंटेनेंस देने से बच सकते हैं। तो दोस्तों, ये महत्वपूर्ण जानकारी मैं आपको हाईकोर्ट के इस मामले के अनुसार समझा देता हूं कि हाईकोर्ट ने इस मामले के अंदर पूरी तरह से क्लियर किया है कि अगर पत्नी जॉब कर सकती है, पत्नी काबिल है, उसको आराम से अच्छी खासी सैलरी के ऊपर जॉब मिल सकती है, या फिर पत्नी ऑलरेडी जॉब कर रही है, पत्नी इन बातों को कोर्ट से छिपाई है, कोर्ट के अंदर अपना मेंटेनेंस बनवाने के लिए पत्नी ने इन बातों को कोर्ट के सामने नहीं रखा है, या फिर पत्नी ऑलरेडी जॉब कर रही थी पर मेंटेनेंस लेने के लिए पत्नी ने अपनी जॉब को छोड़ दिया है, या फिर पत्नी पति की सैलरी, इनकम, प्रॉपर्टी इन सभी को बढ़ा चढ़ा के कोर्ट के सामने रखती है अपना अधिक से अधिक मेंटेनेंस बनवाने के लिए और अपने को बिल्कुल पुअर दिखाती है, अपना जो भी फाइनेंशियल ग्राउंड है उसको पत्नी छिपा लेती है। तो इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए नीचे कोर्ट के द्वारा पति के ऊपर मेंटेनेंस लगा दिया जाता है। तो यहाँ पे ये पति के साथ में अन्याय होता है। तो इस तरह से अगर पति के ऊपर गलत मेंटेनेंस का ऑर्डर हुआ है तो पति को क्या करना है, अगर फैमिली कोर्ट का मेंटेनेंस का ऑर्डर पति के ऊपर हुआ है तो पति को उसकी रिवीजन हाई कोर्ट के अंदर फाइल करनी है, जल्दी से जल्दी फाइल करनी है जब ये ऑर्डर हो जाता है। और ये जो मेंटेनेंस का ऑर्डर पति के ऊपर नीचे कोर्ट से हुआ है तो इसके ऊपर तो पति को तुरंत स्टे लेना है और अपनी बात रिवीजन के अंदर हाई कोर्ट के अंदर मजबूती से रखनी है कि पति के ऊपर ये मेंटेनेंस लगना ही नहीं चाहिए, गलत तरीके से लगा है। तो इन बातों को अगर कोर्ट के अंदर कन्विंस किया जाता है, कोर्ट को समझाया जाता है, हाई कोर्ट को समझाया जाता है, तो बिल्कुल पति मेंटेनेंस से बच जाएंगे। इस तरह से नीचे कोर्ट का मेंटेनेंस का ऑर्डर होने के बावजूद भी पति को मेंटेनेंस नहीं देना पड़ेगा। इस तरीके से ये प्रोसीजर पति को फॉलो करना पड़ेगा, तब पति का पूरी तरह से मेंटेनेंस से बचाव हो जाएगा। तो इन ग्राउंड के आधार पर हाई कोर्ट पति की रिवीजन को तुरंत एक्सेप्ट कर लेगी और एक बड़ा फायदा पति को हाई कोर्ट से मिल जाएगा। और अगर आपकी किसी भी तरीके की कोई भी कानूनी समस्या है तो स्क्रीन के ऊपर मेरे व्हाट्सअप नंबर शो हो रहे हैं, इसके ऊपर व्हाट्सअप मैसेज करके अपॉइंटमेंट बुक करवा के डायरेक्टली मेरे से कॉल के ऊपर बात कर सकते हैं। अपनी किसी भी तरीके की कोई भी कानूनी समस्या है तो उसका समाधान मेरे से जान सकते हैं। तो इस महत्वपूर्ण जजमेंट का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया गया है। डिस्क्रिप्शन में जाकर इस जजमेंट के बारे में और भी अधिक जानकारी आप जान सकते हैं कि मामला क्या है, और भी बातें आपके अच्छे से समझ में आ जाएगी। तो फिर आगे मिलेंगे आपसे नए वीडियो नए टॉपिक के साथ में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।